सवाल नंबर एक, सुहागरात में कितनी बार पत्नी को चोदना चाहिए? इसका सही जवाब है जब तक पत्नी खुद मना नहीं कर दे तब तक चोदते रहना चाहिए। सवाल नंबर दो, सुहागरात में केसर वाला दूध क्यों दिया जाता है? इसका सही जवाब है लड़के में जोश भरने के लिए और चोदते समय लंच से पानी जल्दी नहीं निकले इसलिए। सवाल नंबर तीन, सुहागरात में अगर बीवी अनजान है तो उसे कैसे चोदे कि वो खुश हो जाए? इसका सही जवाब है उसे गोद में नंगा करके बिठाकर चोदना चाहिए। सवाल नंबर चार, लड़की की चुत कब बहुत ज्यादा काली पड़ जाती है? इसका सही जवाब है जब वो बहुत ज्यादा चुदवाने लगती है। सवाल नंबर पाँच, लड़की को किस तरह चोदने से वो कभी छोड़ के नहीं जाती? इसका सही जवाब है अलग अलग पोजीशन में चोदना चाहिए ताकि पानी जल्दी नहीं निकले और सेक्स लंबे समय तक चलता रहे, तभी वो आपके साथ खुश रहेगी, क्योंकि लड़की को वो लड़के पसंद नहीं है जिनके लंच से chudai करते समय पानी जल्दी निकल जाए। सवाल नंबर छः, कौन सी लड़कियां पीछे से चोदने के लिए कहती है? इसका सही जवाब है तीस साल की बाद वाली लड़कियां, क्योंकि इस उम्र में चुत बहुत ढीली हो जाती है, इसलिए पीछे से लंट टाइट घुसता है तो दोनों को मजा बहुत आता है। सवाल नंबर सात, कौन सी लड़कियों को चोदने से खून निकलता है? इसका सही जवाब है अठारह से बाईस उम्र वाली लड़कियों के, क्योंकि इसमें नई नवेली चुत होती है जो कि बहुत टाइट होती है। सवाल नंबर आठ, जो लड़कियां मोटी होती है वो किस पोजीशन में चुदवाना पसंद करती है? इसका सही जवाब है या तो लंट में बैठकर चुदवाती है या घोड़ी बनकर। सवाल नंबर नौ, कुंवारी लड़कियों को किस तरह चोदना चाहिए ताकि प्रेगनेंट होने का खतरा नहीं हो? इसका सही जवाब है आजकल बाजार में तरह तरह के कंडोम आते हैं जो प्रेगनेंट होने से बचाते हैं, जैसे लड़कियों का सबसे फेवरेट कंडोम है चॉकलेटी फ्लेवर। सवाल नंबर दस, किस उम्र में लड़कियों की चुत पर बाल आने लग जाते हैं? इसका सही जवाब है चौदह से सोलह की उम्र में। सवाल नंबर ग्यारह, किस तरह चोदने से लन पूरा लड़की के नाभि तक पहुंच जाता है? इसका सही जवाब है नीचे सुलाकर दोनों टांग को ऊपर करके चोदना चाहिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें।